गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे बच्चों। <coughs> सॉरी थोड़ा लेट हो गया आज, है ना, थोड़ा ये सिग्नल भी कुछ ढंग से कुछ आज थोड़ा कुछ डाउन डाउन चला हुआ था। ठीक है बच्चों, ओके। <coughs> हमारा टॉपिक है बेटू बच्चों आज का gametophytic characters, characters of gametophyte, a generalised idea. ठीक है, इसमें कवर होगा Bryophytes के अंदर जो Gametophytic plant body है आ, उसके बारे में डिटेल में। ठीक है, उसके बारे में डिटेल में कि gametophyte होता कैसा है, इसका आ, काम क्या होता है। ठीक है, तो फिर से सबसे पहले एक डिक्लेरेशन, क्योंकि फिर मैंने कुछ इमेजेस यूज किए हैं। I have used a few images in this lecture which do not originally belong to me. I have downloaded these images from internet for educational purpose only. I thank all those my global brothers and sisters who have uploaded such helpful information in the form of images. These images help us a lot. Thank you very much. Okay बच्चों, तो आगे बढ़ने से पहले फिर से हल्का सा एक समराइजेशन है ना बच्चों। <coughs> वैसे तो कल आप लोगों को काफी जानकारी हासिल हो गई है ना, कल कल मैंने काफी जब लाइफ का लाइफ साइकिल करवाया था उसमें आ, काफी चीजें क्लियर हो गई। ठीक है, फिर भी बच्चों एक चीज पे फिर फोकस करना चाहूंगा, इनको मैं एब्रीवेशन में लिख लेता हूँ, है ना। एक है हमारे पास gametophyte, अब फिलहाल सिर्फ Bryophytes की बात करेंगे ना। Bryophytes के अंदर एक तो gametophyte होता है और Gametophytic plant body होता है या Gametophytic thallus होता है बच्चों। फिर आप लोग फिर बोलोगे कि यार ये thallus हमारा पीछा नहीं छोड़ रहा है, ये लास्ट ग्रुप है बच्चों, इसके बाद ट्रू प्लांट्स आ जाते हैं। ठीक है, Pteridophytes onwards, pteridophytes, gymnosperms and angiosperms, where the plant body is a true plant body because they possess root, stems and leaves. तो फिलहाल इस Bryophytes को भी माफ कर दो, है ना। <laughs> Bryophytes को माफ करो इन the sense कि फिलहाल अभी तक हमको thallus फॉर्म के रूप में ही इनको याद करना है। ठीक है, असल में क्या है बच्चों, हमारे पास तीन ग्रुप्स है, एक फंजाई है, एक एल्गी है, एक Bryophytes है।
Bryophytes, ठीक है। तो <laughs> Thallus बॉडी ऑर्गेनाइजेशन के बेस पर, क्योंकि इन तीनों ऑर्गेनिजम्स के ग्रुप में बॉडी ऑर्गेनाइजेशन एक Thallus है, तो किसी समय में ओल्ड टैक्सोनॉमिस्ट्स ने एक taxonomic rank in the form of division दिया था, थैलोफाइटा, जो कि आज के टाइम में यूज नहीं किया जाता बच्चों, this is obsolete now, we don't use it, the taxonomists now around the globe, uh, they do not use this, uh, taxonomic rank. Phyta अगर ये मान लो अभी एग्जिस्ट करता तो ये fungal group of organisms, algal group of plants and bryophytic group of plants, इनको हम थैलोफाइटा के अंदर ही डालते, ठीक है। तो ये जस्ट आपको ये याद रख, रखवाने के लिए कि Bryophytes के अंदर जो Thallus, जो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है अभी तक Thallus है बच्चों, इसीलिए ये हल्का सा इस पे मैंने प्रकाश डाला है। अब बात करते हैं एक दो महत्वपूर्ण बातों पर, ठीक है, जिनको हमने याद रखना है। एक हमारे पास gametophyte है, इसको मैं थोड़ा सा छोटा लिख लेता हूं बच्चों, सॉरी थोड़ा सा छोटा लिख लेता हूं, या मैं एब्रीवेशन ही कर लेता हूं, है ना बच्चों। हमारे पास एक साइड gametophyte है, एक तरफ स्पोरोफाइट है, ठीक है। <laughs> अब एक बात बच्चों बताओ बच्चों, आ, इनमें से एक जो फेज है गैमेटोफिटिक फेज और Gametophytic plant body और Gametophytic thallus, दूसरी तरफ है हमारे पास स्पोरोफिटिक फेज और sporophytic plant body और sporophytic thallus, ठीक है बच्चों। इन दोनों में से कौन सा हैप्लॉइड होता है और कौन सा डिप्लॉइड होता है? हाँ, gametophyte is haploid and sporophyte is diploid, ठीक है बच्चों। अब दूसरी बात आती है कि इनमें से कौन सा जो फेज है वो डोमिनेंट होता है दूसरे फेज के ऊपर, बताओ बच्चों। Yes, it is a gametophyte, जो gametophytic thallus which is dominant over sporophytic phase. किस रिस्पेक्ट में कि क्या जो ब्रायोफाइट है वो गैमेटोफिटिक फेज में ज्यादा लंबे समय तक रहते हैं, इसलिए बिल्कुल नहीं, ठीक है। अक्सर ऐसा देखा जाता है अलग ग्रुप्स में, लेकिन Bryophytes के केस में ऐसा नहीं है, ठीक है, ऐसा नहीं है। ये स्पोरोफिटिक फेज और गैमेटोफिटिक फेज लगभग लगभग बराबर बराबर जीते हैं दोनों फेज, ठीक है। लेकिन गैमेटोफिटिक फेज फिर भी हम लोग डोमिनेंट मानते हैं, किस वजह से? क्योंकि जो ये स्पोरोफिटिक फेज है ये डिपेंडेंट होता है। डिपेंडेंट किस रिस्पेक्ट में? भोजन प्राप्त करने के लिए। किस किस्म के भोजन? इनऑर्गेनिक भोजन, जिसको हम मिनरल न्यूट्रिशन भी बोलते हैं, और ऑर्गेनिक भोजन, ठीक है, जिसको हम ऑर्गेनिक न्यूट्रिशन या कार्बन न्यूट्रिशन भी बोलते हैं बच्चों, ठीक है। अपना भोजन प्राप्त करने के लिए स्पोरोफाइट को gametophyte के ऊपर डिपेंड रहना पड़ता है, इसीलिए जो गैमेटोफिटिक फेज है ये डोमिनेंट है बच्चों, ठीक है। अब तीसरी बात, gametophyte क्या काम करता है? Gametophyte आपका it undergoes sexual reproduction by forming a male gametes inside the male reproductive structures called antheridia and female gamete called egg or ovum inside female reproductive structures called archegonia, ठीक है। फिर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का प्रोडक्ट क्या होता है? A diploid structure called zygote, ठीक है। और zygote then germinates while retaining inside the venter. मैंने कल बताया था <laughs> जो आर्चिगोनियम का लोअर पोर्शन होता है, अपर पोर्शन को हम नेक बोलते हैं, लोअर पोर्शन को हम क्या बोलते हैं? वेंटर। ये जो स्पोरोफिटिक फेज जब बनने का शुरुआत होता है, कहां से शुरुआत होता है? डिप्लॉइड जाइगोट से। Diploid cell called zygote exoscopically ये डेवलप होता है और वेंटर के अंदर ही रिटेन रहता है बच्चों। कहने का मतलब ये गैमेटोफिटिक फेज से अलग नहीं होता है, ठीक है। गैमेटोफिटिक फेज के ऊपर ही इसका वेंटर के अंदर डेवलपमेंट शुरू होता है और स्पोरोफिटिक फेज बनाता है, ठीक है बच्चों। फिर हमारे पास बन गया डिपेंडेंट पार्शियली और कंप्लीटली डिपेंडेंट स्पोरोफाइट, sporophytic phase, ठीक है। अब इसका क्या काम होता है बच्चों? ये बनाता है स्पोर्स। और स्पोर्स कैसे होते हैं? Haploid structures. और स्पोर्स का क्या काम होता है बच्चों? स्पोर्स को हम दूसरे शब्दों में क्या बोल सकते हैं? These are the first cells of gametophytic generation. Spores are the first cells of gametophytic generations, like the zygote is called the first cell of sporophytic generation. अब लास्ट बात आती है बच्चों, इसके बाद हम फिर आगे मूव करेंगे। <laughs> अब, अब मान लो इसको मैं फिर से अलग तरीके से एनोटेट करता हूं। हमारे पास स्पोर्स बन गए, ठीक है। स्पोर मदर सेल, एक diploid spore mother cell undergoes meiosis and it produces four spores. अब मुझे एक बात बताओ बच्चों, अगर gametophyte dioecious है, Dioecious, या हम इसको बोलेंगे यूनिसेक्सुअल। और दूसरा केस लेते हैं, gametophyte Monoecious है, Monoecious है, या इसको हम बोल सकते हैं बाइसेक्सुअल। ठीक है बच्चों, किस केस में होमोस्पोरी नजर आएगा और किस केस में हिटेरोस्पोरी नजर आएगा, अब बताओ। हाँ, अगर जो ये स्पोर्स जब डिफरेंशिएट होते हैं, स्पोर्स बनते हैं स्पोर मदर सेल से, ठीक है, या तो इसमें होमोस्पोर्स बनेंगे या हिटेरोस्पोर्स बनेंगे। और हिटेरोस्पोर्स कौन से किस्म के हैं? फिजियोलॉजिकल heterosporous स्पोर्स। ठीक है बच्चों, और अगर यहां पर सेक्सुअल डिफरेंशिएशन नहीं है, इसका मतलब हुआ ये किस किस्म का thallus बनाएंगे बताओ? मैं तीर किस तरफ जाना चाहिए बच्चों? हाँ, तीर जाना चाहिए यहां पर। If the spores are totally homosporous, there is no sexual differentiation. In that case, spores will germinate to produce a bisexual gametophytic thallus. And if there is physiological heterospory, means there is sexual differentiation at the level of spores, two spores will germinate to produce a male gametophyte and two spores will germinate to produce a female gametophyte. That is it बच्चों। ठीक है, और आज का हमारा मेन टॉपिक है gametophyte का जनरल स्टडी। तो आगे बढ़ते हैं बच्चों। ठीक है, Gametophytic plant body जो कि हैप्लॉइड है, जो कि इंडिपेंडेंट है, जो कि डोमिनेंट है और जो कि मेल और फीमेल गैमीट्स बनाता है। ठीक है, मैं एक एक करके मैंने काफी बता दिया है, एक एक करके रीड करके बताता जाऊंगा। ठीक है, जहां जहां कुछ नया कुछ लगे समझाने को है वहां पर मैं आप लोगों को समझा दूंगा। ठीक है बच्चों, this is a dominant plant body is a haploid gametophyte which is meant for sexual reproduction. That is, it produces male and female gametes. Male gametes called biflagellated antherozoids or spermatozoids, whereas female gamete is called egg or ovum. This male gamete is highly motile and minute structure, whereas this female gamete is very large and a totally non-motile structure.
Now this dominant phase called gametophyte is a thallus. ये मैंने पहले ही बता दिया है, that is it is not, it is not differentiated into true root, stem and leaves. However बच्चों, however in a bryophytes we can find some structures which look like roots and function like roots. Function like roots का मतलब कि they are meant for absorption of a mineral food along with water, and secondly they are meant for anchoring that gametophytic thallus on substratum. ठीक है, रूट्स का काम भी यही होता है हायर प्लांट्स में, ठीक है। And the structure which, which look like roots in rhizoid, in sorry bryophytes, these are called rhizoids. These are not roots, but these are some simple structures called rhizoids. We can find in some bryophytes stem-like structures. Some इसलिए बोला क्योंकि सारे bryophytes में नहीं होता है। Root-like structures are found in all bryophytes, whereas stem-like or leaf-like structures are found in some bryophytic types and not in other bryophytic types. So this, uh, stem-like structures are also found in bryophytes, and these are called axis singularly. These are not called stem but called axis in singular term, or axes. This is the plural, axes plurally. And, uh, leaf-like structures are also present in bryophytes, but these are not true leaves again, but these are called phylloids. Phylloids. L F P H Y L L O I D S. Phylloids. These are the terminologies, uh, given for, uh, root, stem and leaf like looking structures in bryophytes, uh, in the year 1956 by a bryologist called, uh, Koch. ये Koch ने दिया था in the year 1956. The structures looking like root, stem and leaves present, which are called rhizoids. Root-like structures are called rhizoids, stem-like structures are called axes or axes, and leaf-like structures are called phylloids. And these terms are given by were given by Koch in the year 1956. Now move to next slide. Okay, अब आता है बच्चों algal group of plants और फंगल ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स के मुकाबले में जो thallus का रेंज है बच्चों, जो Gametophytic thallus का रेंज Bryophytes में कम है, ठीक है। बेसिकली हमारे पास सिर्फ दो तरह के थैलाई नजर आते हैं। अब यहां पर थोड़ा सा फिर से एक दो मिनट लगाऊंगा। फर्स्ट टाइप आता है बच्चों hepatic structures and second type आता है leafy axes, ठीक है। जो पहला किस्म है hepatic स्ट्रक्चर्स, इनको थोड़ा सा प्रिमिटिव कैरेक्टर माना जाता है Bryophytes के अंदर as compare to the leafy axes, ठीक है। तो आ, आगे बढ़ने से पहले बच्चों फिर हल्का सा इनका क्लासिफिकेशन बता देता हूं, है ना, क्लासिफिकेशन, क्योंकि ये जानना भी जरूरी है बच्चों, ठीक है। जो हम लोगों के टेक्स्ट बुक में जो फॉलो किया गया है वो क्लासिफिकेशन है that given by Rothmaler and Proskauer. Rothmaler, Rothmaler and, अब स्पेलिंग मैं देख लिख लेता हूं, स्पेल करता हूं, प्रोनाउंस आप अपने हिसाब से करो, ठीक है बच्चों। मैं पहले ही कहा कहता हूं, कुछ नया जो नाम आता है, चाहे किसी का, चाहे वो नाउन हो चाहे कुछ भी हो, ठीक है। तो प्रोनाउंस अगर आप इस हिसाब से करते हो कि स्पेलिंग करने में, स्पेल करने में आसानी रहे, तो प्रोनाउंसिएशन उसी हिसाब से होना चाहिए, ठीक है। Pros, P R O S, Pros, K A U E R, in the year 1951 and 57, ठीक है। इनका क्लासिफिकेशन को हम लोग फॉलो कर रहे हैं बच्चों, ठीक है। आप लोग नेट में सर्च मारोगे, मुझे मालूम है कि आप लोग कुछ क्वेरी कर सकते हैं कि सर वहां तो बड़ा उल्टा सीधा और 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 दिया हुआ है, ठीक है। है बिल्कुल बिल्कुल है बच्चों, जो वेस्टर्न वर्ल्ड में जो इनका टैक्सोनॉमी है Bryophytes का, वो बहुत डिफर कर रहा है, ठीक है। और हमारे देश में शायद उतना काम आजकल नहीं चला हुआ है Bryophytes के ऊपर, ठीक है। तो हमारे टेक्स्ट बुक्स में भी जो क्लासिफिकेशन है वो इन्हीं का ही फॉलो चला हुआ अभी तक फॉलो कर रहे हैं, that given by Rothmaler and Proskauer in the year 1951 and 57. And what did they do? They divided, uh, or firstly they gave the bryophytic group of plants a rank of division, division Bryophyta, the name ending with a suffix called phyta, ठीक है। उन्होंने Bryophytes के लिए एक टैक्सोनॉमिक रैंक असाइन किया डिवीजन के लेवल का, डिवीजन का लेवल का, और नाम दिया ब्रायोफाइटा। और उन्होंने डिवीजन ब्रायोफाइटा को तीन क्लासेस में डिवाइड किया। इसको मैं फिर से फर्स्ट स्लाइड में जाता हूं बच्चों, जहां खाली स्पेस है ना, फर्स्ट स्लाइड में जाता हूं। They divided division Bryophyta into three classes only. Class 1 Hepaticopsida, Hepaticopsida, number two Anthocerotopsida, cero Anthocerotopsida and third Bryopsida. Out of these three classes, the members of Hepaticopsida are considered with primitive features and those members of class Bryopsida are considered advanced ones. ठीक है, जो यहाँ पर नाम से पता लग रहा है बच्चों, है ना, मेरा उद्देश्य था, कुछ उद्देश्य था, ठीक है। Hepaticopsida, the members are generally called liverworts, liver, W O R T S, liverworts. Why? Because in many members of this class, the gametophytic thallus is a prostrately growing, horizontally growing with respect to earth surface, horizontally growing liver like structures. आप लोगों ने अपने घरों के आसपास दीवारों पे जहां छाया जैसा रहता है, जहां पर मॉइस्चर रहता है, वहां आपने एबंडेंस में देखा होगा बच्चों, ठीक है। फिलहाल आपका दिमाग में तस्वीर शायद नहीं बन पा रहा है, आगे आके मैं कुछ स्लाइड्स दिखाऊंगा तब आपको क्लियर हो जाएगा। फिर आप लोग बोले ओहो, तो ये होते हैं लिवरवर्ट्स, है ना, ये होते हैं Bryophytes का पहले क्लास के मेंबर्स। उनमें <coughs> लीवर लाइक thallus होता है बच्चों, कलेजे की तरह का, बिल्कुल कलेजा जैसा नहीं होगा लेकिन कलेजे की तरह इन्होंने कंसीडर किया है। तो liver like looking structures commonly called liverworts, this belong to class Hepaticopsida. Second one is a small class, बिल्कुल छोटा सा क्लास है एक, ठीक है, Anthocerotopsida. The members are generally called hornworts, सींग, hornworts. Why? Because when they produce sporogonium or the dependent sporophytic plant body, it looks like a straight horn. एक सीधे से सीधे एक, आ, सींग की तरह नजर आता है, ठीक है, इसीलिए इस क्लास के मेंबर्स को हॉर्नवर्ट्स बोला जाता है जनरली, ठीक है, एंथोसिरोटॉप्सिडा के मेंबर्स को। जबकि जो लास्ट क्लास है ब्रायोप्सिडा, इसके मेंबर्स को जनरली हम कहते हैं मॉस और मॉसिस। फिलहाल इतना ही, सारा डिटेल बाकी हम क्लासिफिकेशन में करेंगे, ठीक है बच्चों। अब दोबारा वापस आते हैं रेंज ऑफ thallus पे। अब समझ आ गया होगा आपको बच्चों, ठीक है। हेपेटिक स्ट्रक्चर्स होते हैं गेमेटोफाइट्स, ठीक है, और कुछ leafy axes होते हैं। अब जो हेपेटिक स्ट्रक्चर्स है बच्चों, ये क्लास फर्स्ट क्लास हेपेटिकोप्सिडा में पाया जाता है और कुछ कुछ मेंबर्स एंथोसिरोटॉप्सिडा के भी पाए जाते हैं, ठीक है, जिनका thallus ऑर्गेनाइजेशन जो है हेपेटिक स्ट्रक्चर रहता है, ठीक है।
कहने का मतलब हेपेटिकोप्सिडा के मेंबर्स, कुछ मेंबर्स में जो Gametophytic plant body organisation है वो आपका hepatic स्ट्रक्चर रहता है, और कुछ मेंबर्स में फर्स्ट क्लास के leafy axes भी होते हैं, ठीक है। और जो, जो दूसरा क्लास है एंथोसिरोटोप्सिडा, एंथोसिरोटोप्सिडा में सारे जितने भी मेंबर्स मिलते हैं उनमें सब में Gametophytic body organisation जो है hepatic रहता है, ओनली hepatic, ठीक है। एंथोसिरोटोप्सिडा के मेंबर्स में leafy axes कोई नहीं पाए जाते हैं बच्चों, ठीक है। और जो थर्ड क्लास है हमारे पास ब्रायोप्सिडा के मेंबर्स, इनमें भी hepatic स्ट्रक्चर बिल्कुल नजर नहीं आता है, बल्कि इनमें भी, इनमें leafy axes पाया जाता है। Gametophytes in the form of leafy axis और leafy axes. अब आप लोग बोलोगे सर ये लीफ शब्द क्यों यूज किया है, ठीक है, तो ये लिटरेचर में सब जगह है, सिर्फ समझाने के उद्देश्य से बच्चों, ठीक है। हम लीफ को Koch ने क्या नाम दिया था, फाइलोइड, फाइलोइड, तो आप लोग इसको फाइलोइड एक्सिस भी बोल सकते हो, ठीक है, लेकिन आप लोगों ने देखना सारे टेक्स्ट बुक्स में leafy axis, leafy axes किया है, ठीक है, तो हम बोलने की आसानी के लिए, ठीक है, तो हम लोग भी इसी को लेके चलेंगे। तो समझ आ गया बच्चों? एक बार फिर से बता देता हूं, इसमें टाइम लग रहा है बच्चों, इसमें टाइम लगाऊंगा शायद फिर से दो लेक्चर में चला जाएगा, ये जरूरी है बच्चों, इनको समझे बगैर आगे बढ़ने का कोई औचित्य नहीं रहेगा। तीन क्लासेस है हमारे पास, कौन कौन से हैं? एक हेपेटिकोप्सिडा है जिनको कॉमनली लिवर वर्ट्स बोलते हैं, दूसरा क्लास है हमारे पास एंथोसिरोटोप्सिडा जिनके मेंबर्स को हम लोग हॉर्नवर्ट्स बोलते हैं, और तीसरा क्लास है ब्रायोप्सिडा जिनके मेंबर्स को हम क्या बोलते हैं, मोसिस। जो ये hepatic body organisation है ये हेपेटिकोप्सिडा के मेंबर्स में पाया जाता है और एंथोसिरोटोप्सिडा के मेंबर्स में भी पाया जाता है, ठीक है बच्चों। और जो लीफी बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है या फाइलोइड एक्सीज है ये हेपेटिकोप्सिडा के मेंबर्स में पाया जाता है प्लस ब्रायोप्सिडा के मेंबर्स में पाया जाता है। एंथोसिरोटोप्सिडा के मेंबर्स में ये बिल्कुल नहीं पाया जाता है leafy axes. उसी प्रकार से ब्रायोप्सिडा के मेंबर्स में ये hepatic structures liver like gametophytic thallus बिल्कुल नहीं पाए जाते हैं बच्चों। This is it. अब हम आगे बढ़ते हैं।
Okay, gametophytes with hepatic structures grow prostrately. They grow prostrately and they show clear dorsal surface and ventral surface with distinct features. बच्चों, on dorsal surface of the gametophytic thallus you will find separate distinct morphological characters, as well as on the ventral surface of gametophytic thallus you will find uh, distinct morphological characters. So this is it. Gametophytes with hepatic structures grow prostrate and have dorsiventral symmetry with distinct dorsal surface and distinct ventral surface features, morphological features. Okay, these hepatic structures are also called thalloid forms. ये भी नाम कोच ने 1956 में दिया था बच्चों। जहां पर भी Bryophytes के अंदर, चाहे वो हेपेटिकोप्सिडा क्लास के मेंबर्स हो, चाहे वो एंथोसिरोटोप्सिडा क्लास के मेंबर्स हो, उनको, उन जो Gametophytic thalli है उनको थैलोइड Gametophytic thalli या थैलोइड प्लांट बॉडीज या Thalloid forms भी बोला जाता है बच्चों। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास मार्केंशिया है, आपका सिलेबस का पहला जीनस। मार्केंशिया में हेपेटिक फॉर्म है, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन। एंथोसिरोटोप्सिडा का एक मेंबर है एंथोसिरोस, यहां पर भी बॉडी ऑर्गेनाइजेशन हेपेटिक है। फिर एक और जीनस है रिक्सिया, यह भी क्लास हेपेटिकोप्सिडा का मेंबर है, यहां पर भी बॉडी ऑर्गेनाइजेशन हेपेटिक है। और फिर एक और ये डेंड्रोसिरोस है, this is also member of class Anthocerotopsida, and here again the body organization is a hepatic structure. और these, in these, uh, bryophytes, bryophytic genera, the gametophytic thallus is also said to be a thalloid form. However, Dendroceros के केस में थोड़ा सा अलग है बच्चों। डेंड्रोसिरोस में जो हेपेटिक स्ट्रक्चर ये बिल्कुल नेरो जैसा, लीनियर जैसा होता है, लीनियर जैसा, ठीक है, जबकि एंथोसिरोस और मार्केंशिया में काफी ब्रॉड आ जाता है। रिक्सिया के कुछ स्पीशीज में भी जो Gametophytic thallus है, जो हेपेटिक स्ट्रक्चर है, काफी क्वाइट नेरो रहता है बच्चों। आगे मैं चार इमेजेस बताऊंगा, ठीक है, उनसे हमारा ये हेपेटिक फॉर्म्स के साथ काफी ज्यादा एक, अम, जानकारी बढ़ जाएगा, ठीक है, कि असल में जो ये हेपेटिक फॉर्म्स किस तरह से नजर आते हैं। और आप लोग खुश हो जाओगे क्योंकि आप लोग, मुझे मालूम है आप लोग कहोगे कि गुरुजी ये हमारे घरों के आसपास कई जगह हमने पाया है मॉइस्ट प्लेसेस में। This is our, uh, first bryophyte from our syllabus also, a hepatic form बच्चों, एक लीवर लाइक स्ट्रक्चर है, और डिटेल में बाद में दूंगा, ठीक है बच्चों, जब ये चैप्टर शुरू करेंगे in the form of Marchantia, जब टाइप स्टडी करेंगे उस टाइम में, ठीक है। तो पहला हो गया हमारे पास Marchantia. Second, this is Anthoceros, again a hepatic form. यहां पर आप लोगों को कुछ कुछ दिख रहे हैं, ये देखो बच्चों, ठीक है, ये भी Bryophytes हैं, ठीक है, ये भी Bryophytes हैं, प्रोस्ट्रेटली ग्रोइंग Bryophytes हैं बच्चों, और फाइलोइड एक्सीज हैं, प्रोस्ट्रेटली ग्रोइंग leafy axes जिनमें Gametophytic thallus रहता है। एक यहां जैसे भी दिख रहा है, एक यहां जैसे भी दिख रहा है, ये भी Bryophytes है बच्चों, ठीक है। कुछ कुछ यहां भी दिख रहा है, लेकिन हमारा कंसर्न यहां नहीं है, कुछ यहां भी दिख रहा है, ठीक है। इस स्लाइड को दिखाने का मेन उद्देश्य यह है कि हमने एक और हेपेटो, Hepatic thallus देखना है जो कि एंथोसिरोस का है। तीसरा हमारे पास रिक्सिया है, यहां पर भी dorsiventrally symmetrical thalloid gametophytic form है, या हम बोल सकते हैं एक hepatic Gametophytic फॉर्म है। Last one, this is the member of class Anthocerotopsida and this is Dendroceros. ये leafy axes नहीं है बच्चों, ये hepatic स्ट्रक्चर्स है, but somehow these grow long, पतले पतले से लंबे लंबे से ग्रो करते हैं, रूट में ग्रो करते हैं, and they grow on, uh, earth moving parallel to earth surface, और we can say these grow dorsi, uh, prostrately and these are with dorsiventral symmetry. ये इशारा कर दिया है, मुझे मालूम था ये लेक्चर फिर लंबा जाएगा। चलो, और जो Gametophytes है leafy axes वाले, चाहे वो प्रोस्ट्रेटली ग्रोइंग, ये मैं आगे के अगले लेक्चर में बताऊंगा बच्चों, ठीक है, प्रोस्ट्रेटली ग्रोइंग leafy axes हो, चाहे वो इरेक्ट हो या vertically erectly growing, uh, leafy axes हो, उनको, उनमें जो पत्ते होते हैं बच्चों, लीफ लाइक स्ट्रक्चर जो Phylloids होते हैं, these are spirally arranged. मैं आगे डायग्राम बना के दिखाऊंगा। These are spirally arranged, in sometimes these are loosely spirally arranged, and at top these are, uh, densely compactly spirally arranged for some special function, वो मैं आगे बताऊंगा। And such gametophytes are also called phylloid forms. This is the term again given by Koch in 1956. ठीक है, तो जिन Bryophytes में gametophyte hepatic स्ट्रक्चर वाले हैं उनको हम Thalloid forms भी बोल सकते हैं, और जिनमें Leafy axes हैं उनको हम Phylloid forms भी बोल सकते हैं। तो अगले लेक्चर में मिलते हैं मेरे प्यारे बच्चों।